नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने favourite YouTube channel Pandey ji technical में। और दोस्तों मैं हूं आपके साथ आपका अपना दोस्त सौरभ ओझा। देखिए, अगर आप Polytechnic 2nd semester में हैं तब आपके लिए हमारा ये चैनल और ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इसमें हम आपको दे रहे हैं आज अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकेंड। हम क्लासें स्टार्ट कर चुके हैं अपने चैनल पे, दो क्लासें हमने मैथमेटिक्स का अपलोड भी कर दिया है। लेकिन फिर बच्चों ने कहा कि सर एक बार चैप्टर्स के नाम तो बता दीजिए, तो हमने कहा कि बिल्कुल भाई बात तो सही है कि चैप्टर के नाम तो हमने बताया ही नहीं। तो हमने कहा कि हम चैप्टर के नाम से बता देते हैं और आपको सिलेबस दिखा देते हैं कि कैसा सिलेबस आपका रहने वाला है पॉले इसमें सेकेंड सेमेस्टर के मैथमेटिक्स में। इसके साथ ही साथ एक बात और हम आपको बता देंगे कि हम अपने इस चैनल पर डेली आपको जो आठ बजे वीडियो मिलती हैं उसमें हम आपको क्या-क्या पढ़ाने वाले हैं। तो नंबर एक चीज़ हम उसमें आपको मैथ पढ़ाने वाले हैं, नंबर दो आपका हम फिजिक्स पढ़ाने वाले हैं, नंबर तीन हम आपको उसमें बेसिक ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पढ़ाने वाले हैं और नंबर फोर हम आपको उसमें मैकेनिक्स पढ़ाने वाले हैं। तो ये चार चीज़ें हम आपको पढ़ाने वाले हैं डेली शाम के आठ बजे के वीडियोस में आपके इसी चैनल Pandey ji Technical में, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं सिलेबस। इसके पहले एक यह भी हम कह दें कि अगर आप कोई भी पीडीएफ चाहते हैं या फिर कोई आप एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन से चाहते हैं तो आप Telegram Channel हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। पॉलिटेक्निक आपको कैपिटल पी लिखना है, पॉलिटेक्निक क्लासेस, ठीक है, क्लासेस का सी भी बड़ा रखेगा आप, क्लासेस। उसके बाद आपको सत्तर अस्सी लिख देना है, तब आपको हमारा Telegram Channel मिल जाएगा। आप इसको ज्वाइन कर लेंगे तो वहाँ पर आपको सारी पीडीएफ्स जो कि हम इस चैनल पर पढ़ाते हैं, जो भी यहाँ का मटेरियल्स होता है आपको इस पॉलिटेक्निक क्लासेस सत्तर अस्सी टेलीग्राम पर मिल जाएगा। और इसके साथ ही साथ जो भी अदर सब बोर्ड की नोटिस, नोटिस आती है वो भी आपको वहाँ पर मिल जाया करेंगी। तो इसमें सबसे पहला जो चैप्टर आपको पढ़ना होता है वो होता है समाकलन। इकाई वन जो है ये पूरा का पूरा बेहतरीन होता है, बहुत ही थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि इसमें आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। और एक खास बात यह भी है कि जो इकाई वन होगा इसमें से आपका तीस नंबर का क्वेश्चन आने वाला है। तीस नंबर का क्वेश्चन आप सोचिए कि अगर आपका इकाई वन से आएगा तो मजा आ जाएगा अगर आप कर देंगे तो। जिसमें नंबर एक आपका चैप्टर कौन सा होता है, समाकलन की विधियां, जिसको हम इस समय पढ़ा रहे हैं। पार्ट टू वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं, साथ ही साथ आप, आपको हम पीडीएफ भी दिए हैं। Pandey ji Technical चैनल के माध्यम से जो भी आपको क्लासें मिल रही हैं वो बेहतरीन क्लासें मिलेंगी। और जो आपका चैप्टर टू है वो है निश्चित समाकलन, और चैप्टर थ्री आपका आ जाता है वक्रों की लंबाई, चैप्टर फोर आपका आ जाता है समाकलन के अनुप्रयोगों द्वारा क्षेत्रफल ज्ञात करना। ये थोड़ा सा महत्वपूर्ण, मतलब ये थोड़ा सा आपको क्रिटिकल चैप्टर लग सकता है। फिर नंबर आपका जो पाँच आता है वो होता है परिक्रमण ठोस के आयतन। नंबर छः आपका ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन में पड़ जाते हैं। हमसे बहुत सारे बच्चों ने कहा कि सर जो सिम्पसन है, ट्रेपेजोइडल के नियम हैं, इनको सर थोड़ा सा अच्छे से पढ़ा दीजिएगा। तो भैया एक बात सुन लीजिए मेरे प्यारे प्यारे सारे स्टूडेंटों, हम जितनी भी क्लासें आपके लिए लगाते हैं, सारी की सारी क्लासें हम यही सोच के पढ़ाते हैं कि हम अपना उसमें हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, हम उसमें अपना बेस्ट कर रहे हैं। और इसीलिए हम आपको रेगुलरिटी से वीडियो प्रोवाइड करवाते हैं और अपनी फुल पोटेंशियल एनर्जी के साथ आपको हम वीडियो देते हैं और उसमें हम आपको फुल एक्सप्लेनेशन भी बताते रहते हैं कि बच्चों को कहीं ना कहीं ये ना लगे कि लॉकडाउन है, हम घर में बैठे हैं, हमारी क्लासें नहीं चल रही हैं। अगर आप रेगुलरिटी से पढ़ेंगे तो यकीन मानिए आप अच्छे मार्क्स लेकर के आने वाले हैं और आप अच्छे नंबर से पास होंगे। तो ये जो आपका स्टार्टिंग का जो छः चैप्टर होता है, ये समाकलन पर बेस्ड है, समाकलन और अवकलन पर। अवकलन का मतलब इसमें थोड़ा सा प्रयोग किया जाता है, लेकिन बेसिकली आप इसको समाकलन बेस्ड ही बोल सकते हैं। इसमें इसमें से आपको तीस नंबर के क्वेश्चन मिलेंगे। फिर जो आपको इकाई दो मिलेगी, इकाई दो से आपको बीस नंबर का क्वेश्चन मिलेगा। इकाई दो थोड़ा सा आसान रहती है, इसमें से आपको 20 नंबर के क्वेश्चंस मिलेंगे, लेकिन इसमें भी आपका बेसिक फंडामेंटल कंप्लीट होना चाहिए। इसमें सबसे पहले जो आपको वृत्त मिलेगा, वृत्त चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है। हम जब आपको वृत्त पढ़ाएंगे आगे, तब आपसे यही रिक्वेस्ट है कि उस टाइम आप बिल्कुल फुल माइंड कंसंट्रेट करके पढ़ेंगे तो मज़ा आ जाएगा वृत्त पढ़ने में। सर्किल जो चैप्टर है ये बहुत मज़ेदार होता है। फिर उसके बाद यह भी जो वृत्त अक्षों पर अंतःखंड, ठीक है, ये जो इंटरप्टेड ऑन एक्सिस है, ये दोनों चैप्टर मज़ा आने वाला है जब इसको हम पढ़ेंगे। जब क्लासें इसकी लगने वाली हैं तो जो भी क्वेश्चन करवाएंगे आप समझ लीजिए बिल्कुल भेजे में घुस जाएगा, दिमाग में फिट हो जाएगा। उसके बाद इसका जो अगला चैप्टर होता है वो आपका होता है निर्देशांक, दिक् कोज्याएं एवं दिक् अनुपात, ठीक है, ये दो स्टार्टिंग के, ये दो और उसके बाद ये तीन, ठीक है, यही हैं, बाकी और बीच के नहीं हैं आपके। निर्देशांक, दिक् कोज्याएं एवं दिक् अनुपात अच्छा चैप्टर है, मजेदार चैप्टर है। समतल आपका, समतल आपने प्लेन तो पढ़ा ही होगा, अगर आप ट्वेल्थ से आए हैं तो बेसिकली आपने लगभग सारे के सारे चैप्टर पढ़े ही होंगे, बट एक बार ये रहता है कि माइंड से उतर जाता है तो माइंड में उसको फिट करना पड़ता है, तो माइंड में हम अच्छे से फिट करने का पूरा का पूरा प्रयास करेंगे, समतल चैप्टर अच्छे से पढ़ाएंगे। फिर उसके बाद स्ट्रेट लाइन आ जाता है आपका, सीधी रेखा, यह भी चैप्टर मज़ेदार है। तो कुल मिलाकर छः ऊपर वाले में और पाँच यहाँ पर, टोटली आपका ग्यारह चैप्टर बनता है, जिसमें आपका इकाई वन से तीस नंबर का और इकाई दो से आपका लगभग बीस नंबर का, लगभग में ही है पचास नंबर का, यही आपका पेपर बनता है, ठीक है, खास बात यही है। और इसके बाद आपको हम क्या कह रहे थे, ये कि आपको फिजिक्स की क्लासें भी मिलेंगी, plus basic of electrical engineering की क्लासें भी मिलेंगी, प्लस आपको अप्लाइड मैकेनिक्स या फिर मैकेनिक्स आप बोल सकते हैं उसकी भी क्लासें मिलेंगी, प्लस उसके साथ ही साथ आपको मैथमेटिक्स तो मिल ही रही हैं। ये सारी ये चार सब्जेक्ट की क्लासें आपको यहाँ पर मिलने वाली हैं आपके इसी Pandey ji Technical पर, ठीक है। तो कोई भी अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। अपने दोस्तों को हमारा ये वीडियो जरूर शेयर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुंचाइए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।